गाइस, हाथी के बाद में दुनिया का सबसे बड़ा जानवर जिसे गेंडा कहते हैं, इसके पैरों को भी देखो हाथी की तरह मजबूत, लेकिन जब इसकी चमड़ी की तरफ नजर जाती है तो मन में एक ही ख्याल आया, क्या इस चमड़ी को किसी बंदूक की गोली से भेदा जा सकता है? दोस्तों, ऐसा लगता है जैसे इस जानवर ने, इस जानवर को प्रकृति ने एक ऐसा कवच दिया है कि कोई भाला और कोई गोली इसको नहीं छेद सकती। आप देख सकते हो। लेकिन उसके बावजूद भी दोस्तों, छोटी-मोटी रिवॉल्वर और छोटी-मोटी बंदूकों से तो इसको ऐसा लगता है जैसे किसी मच्छर ने खा लिया हो। दोस्तों, गेंडे का शिकार करने के लिए 40 या 80 एम एम की bullet का कोई असर नहीं पड़ता, कोई भी असर नहीं पड़ता। इतना भारी भरकम जानवर है इसको। इसको अगर इसका शिकार करने वाले हैं या इसको मारने वाले हैं, क्योंकि इसका जो सींग होता है आगे का, जो इस गेंडे के नहीं है, उसकी वजह से इनके शिकार किया जाता है, जो भारत के असम में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो आपको 100 एम एम की bullet लेनी पड़ेगी और एक भारी भरकम वह बंदूक लेनी पड़ेगी जिससे इसे, इसका शिकार किया जा सकता है। लेकिन खास आप देख सकते हो, ये जो मैंने एनिमेशन बनाया है इसको दोस्तों, इसकी जो चमड़ी है लगभग लगभग 2 इंच मोटी होती है और वो इसको सुरक्षा देने के लिए होती है। और हमेशा गेंडा अपनी चमड़ी पर धूल या कीचड़, गारा कुछ भी लपेट कर रहना पसंद करता है, क्योंकि मोटी चमड़ी होते हुए भी बड़ी सेंसिटिव है छोटे-छोटे जानवरों से बचाने के लिए। हाँ, ब्लैक कलर होने की वजह से धूप से बचने के लिए खास कर ये मिट्टी में घुल मिल जाते हैं दोस्तों। और ये भारी भरकम गेंडा जो है दोस्तों, आसाम के जंगलों का है। इसके एक सींग होता है जो हमारे india में पाए जाते हैं आसाम वाले, इनके एक सींग होता है, लेकिन अफ्रीकन गेंडों से ज़्यादा मजबूत ये होते हैं चमड़ी की वजह से। आप देख सकते हो इसकी चमड़ी किस तरीके से लेयर्स की है, और ये लेयर्स लगभग 2 इंच मोटे होते हैं, जैसे सुरक्षा दे रखी हो।